करनाल के मधुवन के पास दर्दनाक सड़क हाथसा हो गया है आपको बतादे की पानीपत से करनाल आ रही एम्बूलेंस की कार से जोरदार टकर हो गई जिसमें दो व्यक्तियों की मौत हो गई बतादे की पानीपत से रमेश नामक मरीज को इलाज के लिए करनाल लेकर आ रही एम्बूलेंस बजीदा के पास हाईवे पर टवेरा गाड़ी से टकरा गई जिसमें एम्बूलेंस चालक की मौके पर ही मौत हो गई और रमेश नामक मरीज की अस्पताल में जाकर मौत हो गई के बाद परीजनों को सौफा जाएगा यह मामला मधुबन थाने के अंतरगत आता है पुलिस बारी की से मामले की जाच कर रही है फिलाल इस हादसे से परीजनों का रो रो कर बुरा हाल है मृतक रमेश के परीजनों ने कहा कि टवेरा गाड़ी वाले के खिलाफ मामला दर्ज क मौत हो गई हादसे के कारण कुछ देर के लिए यातायाद भी बादित रहा पुलिस ने मौके पर पहुंचकर यातायाद को सुचारू करवाया इधर पुलिस का कहना है कि शव को कबजे में लेकर पोस्त मौटम के लिए भिजवा दिया गया है परीजनों के बयान लिए जा यह करवाई हो जो मौएजा दिये जाए यह करवाई है उसको डिक्कत थी उसकी मतलब वो नारी नोडी लग रही थी तो यहां नाक में एक्सिदेन की बगारा उनको तरवाने के लिए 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 थे वो मरीद तक्रीबन ठीक ही था और आक्सिदन है इंदम से सब सिस्टम क यहां कौन से उस्पिरल लेकर आ रहे थे आप लोग नर्सिंग ओम है जी पोष्ट क्या कारवाई चाहते हैं आगी क्या कारवाई चाहते हैं तवेरागाडी वाड़े के साथ कारवाई होने थी और इसका उसको जर्माना है रहा है तो आपने पुलिस में इंफॉम कर दिया ह होगा क्या कुछ बना है उसके बाद मिंपुलिस में जा रहे हैं जी पोष्ट लिखाना जा रहे हैं वर्मीन एसाई के पास मदूबन वार दा रहे हैं उसके बाद वो जहीं तर आएंगे उसके बाद यहां कारवाई तो कुछ गाडी का नंबर वगेरा भी किसको याने बना है उस जा रह वड़ावास राजगहाना ऑन फिने पासित कुछ धी नंबर दीघ्राने खंद परचित का नुड रहे हैं प्रफे बडिनい वल्च बेस्ट अजविद ॉड़्क बन